प्रियांका गांधी ने बताया कैसे सियाल कोड से मुरादाबाद पहुंची और क्या है पंजाबियत का उनका बड़ा कालेक्शन जी हाँ, दरस्तर हाली में प्रियंका गांधी पंजाब पहुची थी और सीम चरंजीत सिंग चन्नी के लिए वोट मांगती नज़राई, उन्होंने पंजाब की जनता के लिए कई बड़े ऐलान भी किया और इसके साती सत्ता पक्षपर निसाना भी साता, साफ तोर पर प्रिय पंजाबियत को जिया जाता है, पंजाबियत कहने से, पंजाबी कहने से, पंजाबी कोई हो नहीं जाता है, प्रियंका गांधी ने कहा कि हमने पंजाबियत जी है, उनके पती पंजाबी है, उन्होंने यात किया उस घटना को, जब उन्होंने बताया कि किस तरह उनकी जो सा कैसे जान बचाकर भागे थे उस वक्त जब पंजाब में स्थतियां बहुत ज्यादा खराब हो गए थे और वो मुरादाबाद पहुंच थे प्रियंका गांदी ने बताया कि उनके ससूर जब मुरादाबाद पहुंचे तो वहां उन्होंने एक छोटा सा बिजनस शुरू किय और वो बिजनस धिरे धिरे करके बहुत आगे बढ़ता चला गया तो यह देखा जा रहा है कि प्रियंका गांदी ने साफ तोर पर कहा कि हम दिल से पंजाबी हैं हमने पंजाबियत को जी है लेकिना सत्ता पक्ष के लोग केवल और केवल पंजाबियत को जीने का दिखावा कर रहें पंजाबी होने का दिखावा कर रहें यह पंजाबी है नहीं दरसले देखा जा रहा है कि पंजाब चुनाओं से पहले आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच काटे की टकर देखने को मिल रही है उससे यह साफ तोर पर जाहिर हो रहा है कि मुकाबला कितना ज कॉंग्रेस पार्टी महासच्ची प्रियंका गांधी यह पूरी कोशिश कर रही है कि जंता को अपनी तरफ किया जाए कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से जो गोशना पत्र जारी किया गया है पंजाब में उसमें सिद्धू मॉडल की छवी दिख रही है इसका साफ मतलब है क कि सिद्धू को खुश करने की कोशिश की जा रही है चन्नी और सिद्धू की एक साथ तस्मीर भी सामने आए जिसमें यह कहा गया कि सब कुछ ठीक है और पियंका गांधी का फार्मूला काम कर गया आज के लिए तनहीं आप से फिर दुबारा मुलाकात होगी तब तक लिए जाँ दीजे नमस्वाइज दीजे नमस्वाइज